जनपद उदम सिंग नगर के रूदरपूर में किच्छा रोट सित नीजी अस्पताल में नशा मुक्त केंद्र का SSP डॉक्टर मंजुनाथ टीसी के द्वारा उद्खाटन किया गया SSP डॉक्टर मंजुनाथ टीसी ने कहा कि जनपद में इस प्रकार के पुन सुधार केंद्र की बहुत ही आविशक्ता है जिसे मेडिसिटी अस्पताल द्वारा शेर को दिया गया है इसके तहती SSP मंजुनाथ टीसी ने बताया कि नशा खोरी को समाथ से निकालना है तो इसके लिए तीन चीजों की जरूरत होती है जिसमें शिक्षा, जागरुक्ता, प्रशाशन पुनर सुधार केंद्र केंद्र के मुख्य रूप से आविशक्ता होती है इस इक्रम में उन्हें कहा कि नशे से मुक्त होकर आज का युवा अपनी सकारात्मक उर्जा का प्रयोग कर समाज की प्रगती में अपना सकारात्मक योगदान दे सकता है रूदरपूर से मुकेश मंगल रूपोर्ट हम हमेशा डिमांड करते थे डॉप से किसाव एक साइंटिफिक रूप से जो रिहाबिलिटेशन का जो एक सेंटर है बनना चाहिए आज इसका एक सफल एक सफना जो है सफल हुआ है क्योंकि हम अगर सारे परिवार मिलके एक आदतन नशाखोरी को एक तरफ ले आना चाह रहे है तो रिहाबिलिटेशन इंपोर्टेंट दूर है साइंटिफिक रिहाबिलिटेशन इसमें डॉक्टर मिलान सर है मिदान्ता मेडिसिटी हॉस्पिटल द्वारा जो यह सुरू किया है यह बहुत ही एक नेक और बिल्कुल नोबल कॉज है नोबल कॉज है यह खबर उत्रकंड के डोईवाला से है जहांके संगाव नाही कला के ग्रामीड वर्षों से सड़क बनाये जाने की मांग कर रहे है ग्रामीडों ने कहा कि यदि सड़क का निर्मार जल्द से जल्द नहीं होता है तो वह चुनाव में वोट नहीं डालेंग वहीं ग्रामीडों से बात करने के लिए जोईवाला SDM संगाव वहची जहां उन्होंने ग्रामीडों को मराने का प्रयास किया पर इस वारता का कोई निशकर्ष नहीं निकल सका वहीं इस मामले को लेकर ग्राम प्रधान हिमंती रावत वह छेत्र पंचायत सदस्ते अतुल कुंडीर ने कहा कि सड़क के अभाव में यहां के लोगों को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है वहीं कॉंग्रेस जिला द्रक्ष मोहित उन्याल ने कहा यहां ग्रामीडों को मूल भूत सड़क सुविदा नहीं मिल पा रही है जिसके लिए उन्हें लगतार सब्सक्राइब करने के बावजूद भी तक फॉरस्ट के अधिकारी पोचे नहीं है तो अभी वारता चल रही है तो देखते हैं क्या हल निकलता इसका खड़क सड़क की स्थितिके देखने के लिए ही हम लगों ने मैडम को यहां बुला तकि आप भी देखिए मोगों की स् सब्सक्राइब करते हैं तो आज हम लोगों ने इनको अपडेट किया है उस इंफरमेशन के साथ इसके साथ साथ इनके साथ बातचीत करते हुए यह भी एक चीज सामने आई है कि यह लोग और उचदिकारियों से बात करना चाहते हैं तो हम आज की जो भी यहां पर वारता ह हुई है उसकी रिपोर्ट अपने उचदिकारियों को करते हुए उनसे एक समय लेकि इन लोगों की एक बर मीटिंग जिले स्थर पे उचदिकारियों से गर राएंगे हमारे परवतिये चेतर के रामिनों को अपनी सड़क के लिए मूलभुत सुभिधाओं के लिए संगरश मैंने मुलाकात करी थी वन मंत्री से अधडी सुभो दुनियाल जी से और उनके सामने हमने बात रखी थी संगाओं नाही कला इधर लडवा कोट हल्दवारी जितने सतेली जितने यह चेतर हैं यहां सब में सड़के नहीं है तो आज भी आज क्योंकि हैं सबसे बात करने के मत्काच स satisf, काफी समय से हम में प्रयास कर रहे हैं यहां कि सड़क बन जाए लेकिन सड़क मस Parasasana हमारी बातनी सुनता है किसे हम अपनी गुहार लगाएं कि हमारे सड़क बनाएं निदी भी आते हैं पर कोई सुनवाई नहीं होती है कुछ हमारी बातों का अंदेखा करके चल जाते हैं बरसात में तो पूरी सड़क ब्लॉक हो जाती है हमारा गाउं से निकलना दूबर हो जाता है हम जब कोई अगर कोई बिमार पड़ जाता है तो उसमें हमें क्या करें हम कैसे लिजा सकते हैं फिर उसके लिए कोई सुवीधा नहीं है जैसे अब महिला का प्रसव होता है तो उनको बहुत परसानी होती है रस्ते रस्ते में उनकी डिलिवरी अगरे प्रसव अगरे हो जाते हैं